Dear ICSE and ISC student 2023 के बोर्ड एग्जामिनेशन वाले, क्या बोर्ड एग्जामिनेशन से ठीक पहले आपके स्कूल ने आपको ब्रीफ किया? क्या आपके एग्जामिनेशन सेंटर उसी स्कूल में है जहां पर पढ़ते हैं? तब तो मोटे तौर पर स्थिति नॉर्मल होनी है, लेकिन यहाँ पर कुछ स्टूडेंट के एग्जामिनेशन सेंटर दूसरे स्कूल में पढ़ते हैं या कुछ ऐसे प्रोविजन है। अब कौन-कौन से प्रोविजन है मैं नहीं जानता कि स्कूल के एफिलिएशन का क्या कंडीशन है, या फिर जो कुछ भी है तो उस कंडीशन में जो भी आपके एग्जामिनेशन है प्रोसेस के दौरान कोविड सेफ्टी के प्रोटोकॉल से आप इंस्ट्रक्शन ICSE एंड ISC के डेडलाइंस पर देख, डेट शीट पर देख चुके होंगे। लेकिन अभी जो बातें आ रही हैं, स्टूडेंट को हर उस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, मतलब स्टूडेंट के पास किसी तरह के इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट नहीं होने चाहिए, चीटिंग प्रोहिबिटेड है। थर्ड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे बड़ी बात है जिसे अक्सर स्टूडेंट, पेरेंट्स और इवन स्कूल टीचर भी मिस कर रहे हैं कि हेल्थ कॉन्शियस रिकॉर्ड। अब यहाँ पर दो बातें आती हैं, स्टूडेंट को कफ, कोल्ड, स्नीज, फीवर या बॉय के लिए बॉय रिलेटेड डिजीज होता है, गर्ल स्टूडेंट के लिए girl student girl related disease, जो कुछ भी है इसका अगर किसी तरह का है और उसके लिए मेडिकेशन पर स्टूडेंट है, मतलब दवा खा रहा है, तो इस समय उसे इस बात का क्लियर इंफॉर्मेशन अपने एग्जामिनेशन सेंटर को देना होगा, या आप जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं वहां पर बता दें, ताकि वो जो एग्जामिनेशन सेंटर वाले स्कूल के जो सेंटर इंचार्ज हुए उनको पहले से पता हो जाएगा और ऐसे स्टूडेंट के लिए स्पेशल अरेंजमेंट किया जाएगा। हेल्थ इशू इसलिए भी बहुत बड़ा इशू हो जाता है कि कभी-कभी एग्जामिनेशन सेंटर में बहुत ही कियोटिक सिचुएशन हो जाते हैं किसी एक स्टूडेंट और दो स्टूडेंट को लेकर, क्योंकि ऑलरेडी डॉक्टर तो अवेलेबल होंगे नहीं और एग्जामिनेशन के दौरान किसी स्टूडेंट के मेडिकेशन में प्रॉब्लम हो गए तो बाप रे बाप, जिस तरह का सिचुएशन होता है। मैंने दो ऐसे बोर्ड एग्जामिनेशन के दौरान अपने आप को इस तरह से पाया था और उस एग्जामिनेशन के बारे में आपको शेयर करना इस समय मतलब कि परेशान करने वाली बात है। लेकिन यदि किसी तरह की हल्की भी परेशानी है तो आप इन्फॉर्म कर दें। अभी एग्जामिनेशन में कुछ दिन, दो चार दिन तो देर है, लेकिन अपने हेल्थ रिलेटेड इश्यू को अप टू डेट कर दो। जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हैं उसके प्रिंसिपल को, और जिस स्कूल में स्टूडेंट जाने वाला है एग्जामिनेशन सेंटर देने, या सेम स्कूल है, हॉल टिकट वगैरह मिल गए तो भी, क्योंकि बहुत सारे जो गर्ल स्टूडेंट हैं और बॉयज स्टूडेंट भी एग्जामिनेशन के चक्कर में या दिन रात पढ़ने के चक्कर में फीवर आने के परेशानी या फिर अन्य सारे डिजीज उसके हो जाते हैं और वो इसको नहीं बता सकते। कुछ स्टूडेंट ऑलरेडी मेडिकेशन पर होते हैं, डायबिटीज है या फिर उसको स्लीपलेसनेस या कुछ इस तरह की परेशानी होती है, तो इन सब से बचने की जरूरत है क्योंकि ये आपके पूरे एक साल को ले देगा।
एग्जामिनेशन सेंटर के दौरान, सॉरी एग्जामिनेशन के प्रोसेस के दौरान आपको पहले से इन्फॉर्म किए जाने पर वो व्यवस्था और उस मेडिसिन को ले जाने की अनुमति दी जाती है और पेरेंट्स के साथ भी इंटरेक्शन करके ये बात कर ली जाती है कि स्टूडेंट ने किसी तरह के मतलब कि जो एग्जामिनेशन शुरू हो रहा है उससे सात दिन के अंदर स्ट्रॉन्ग मेडिकेशन या बड़े डिजीज के चक्कर में तो नहीं पड़ा है और उसको उस तरह के मेडिकेशंस की व्यवस्था नहीं हो। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है हेल्थ रिलेटेड इशू, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है, रिपोर्ट देखा गया है कि लास्ट में बहुत पढ़ने के चक्कर में बहुत सारी बीमारियां हो जाती है और इसको स्टूडेंट घरेलू उपचार करते हैं और जब एग्जामिनेशन के दौरान उनको एंजाइटी होती है, मतलब एग्जाम फीवर होता है, जिसको दूर करने का पूरा प्रयास किया गया फ्रेंडली माहौल में क्वेश्चन वगैरह के लिए बात आप करती है। लेकिन ये परेशानियां अकेले जनरेट हो जाए तो क्या करेगा स्कूल टीचर, वहां पर एग्जामिनेशन सेंटर का इंचार्ज, तो वहां पर स्टूडेंट परेशान हो जाएंगे ना। इन बातों को ध्यान रखना है और एग्जामिनेशन सेंटर वाले तो पल्ला झाड़ लेंगे, पेरेंट्स वगैरह को कॉल करेंगे, इसलिए भी ऐसे स्टूडेंट को मेडिकेशन पर व्यवस्था दी गई है। आपको मैं जानकारी एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि सी I S E ने बहुत सारे मसले पर ऐसे स्टूडेंट जो बहुत ज़्यादा मतलब परेशान रहते हैं, बीमारी में रहते हैं, उनको तो हॉस्पिटल में एग्जामिनेशन देने की व्यवस्था की गई होती है। तो इन बातों को ध्यान में रखना है और इसके साथ ही इस वीडियो को लाइक करने और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, क्योंकि मेरे स्कूल से कॉल आ गया कि जाइए अभी तो ड्यूटी एक्स्ट्रा लगी हुई है तो पहले ही जाना है। और कॉल देखिए अभी आ रहा है तो तुरंत ही खुला होगा। सुबह में वीडियो में रिकॉर्ड कर पाता हूँ क्योंकि रात तक आने का बहुत लेट हो जाता है, तो मजबूरी लाचारी इसी तरह की है। खैर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।